नमस्कार, Vindhya टाइम्स में स्वागत है। एक बार फिर हाजिर हुए हैं तमाम अपडेट के साथ। जो खबरें आ रही हैं, भारतीय जनता पार्टी इसे कांग्रेस प्रत्याशी अजय मिश्रा बाबा भारी मतों से आगे चल रहे हैं। जिस तरह का अपडेट है, एक निर्णायक जीत की ओर कांग्रेस रीवा महापौर की सीट बढ़ती हुई। आपको बताएं कि तमाम वार्डों के जिस तरह नतीजे रुझान अब परिणामों की ओर आगे बढ़े हैं। आपको अगर परिणामों की बात करें तो वार्ड क्रमांक इकतीस से कांग्रेस प्रत्याशी रमा दुबे चौंसठ वोटों से विजयी हो गई हैं। इसके अलावा वार्ड क्रमांक चौदह में रवि तिवारी चौदह वोट से आगे हुए हैं। आपको बताएं इसके अलावा कि सात सौ दस वोटों से वार्ड क्रमांक नौ से भाजपा आगे चल रही है। विमला सतीश सिंह वहां के प्रत्याशी थे कांग्रेस भारतीय जनता पार्टी के और सात सौ दस वोटों से आगे चल रहे हैं। इसके अलावा वार्ड क्रमांक इक्कीस की बात करें तो वहां से कांग्रेस के प्रत्याशी संजय खान करीब चार सौ वोटों से विजयी हुए हैं और अपने निकटतम प्रतिद्वंदी भाजपा के पूर्व नगर निगम अध्यक्ष सतीश सोनी को हराया है। ये एक बड़ा अपडेट, क्योंकि ये भारतीय जनता पार्टी की एक बड़ी हार हो सकती है। सतीश सोनी वार्ड क्रमांक इक्कीस का एक महत्वपूर्ण वार्ड माना जा सकता है रीवा नगर निगम का, और ये भारतीय जनता पार्टी की हार हुई है। इसके अलावा नम्रता संजय सिंह दो सौ अस्सी वोटों से वार्ड क्रमांक तेरह से जीती हैं, निर्दलीय प्रत्याशी रही हैं। पूर्व में हमेशा वार्ड क्रमांक तेरह में एक एक्टिव होकर लड़ाई लड़ी और दो सौ अस्सी वोटों से विजयी हुई हैं। इसके अलावा वार्ड क्रमांक तीस से निर्दलीय प्रत्याशी गुल मोहम्मद की पत्नी रुखाना मोहम्मद हनीज की विजय हो गई है ती, वार्ड क्रमांक तीस में। वार्ड क्रमांक चालीस की बात करें तो नीलू कटारिया निर्दलीय प्रत्याशी पचास वोटों से विजयी हुए हैं।
एक दो अपडेट और है विवेक हमारे पास। वार्ड क्रमांक पैंतीस से बीजेपी प्रत्याशी अख्तर अली की जीत हुई है। वार्ड क्रमांक चौंतीस से सोफिया खान ने एक सौ अस्सी मतों से विजयी प्राप्त की है। वार्ड क्रमांक तैंतीस से नजमा बेगम एक सौ उन्नीस वोट से जीत गई हैं, पुरानी पार्षद है कांग्रेस की। समीकरण कुछ ऐसे बन रहे थे, निर्दलीय और तमाम चीजें हो रही थी, लेकिन सीधे तौर पर इन्होंने जीत हासिल कर ली है। वार्ड क्रमांक नौ का आपने बता दिया, कुल मिलाकर रुझान आने लगे। वार्ड क्रमांक ग्यारह, रश्मि विनोद शर्मा तीन सौ पचास मतों से आगे हैं, लगभग जीत गई हैं।
What हम्म मैं अब नया अपडेट देता हूँ। पाँच सौ पचास वोटों से रश्मि विनोद शर्मा विजयी हुए हैं। वार्ड क्रमांक ग्यारह एक चर्चित वार्ड था, वोटिंग के समय विवादित रहा है, लेकिन रश्मि विनोद शर्मा कांग्रेस प्रत्याशी रही हैं, पाँच सौ पचास वोटों से विजयी हुई हैं। वार्ड क्रमांक पाँच को लेकर तमाम कमेंट्स आ रहे हैं। मैं आपको बता दूं, वार्ड क्रमांक पाँच से लगभग छह सौ वोटों से अजय मुन्नू, अरुण तिवारी मुन्नू आगे चल रहे हैं, भाजपा के प्रत्याशी हैं, वो निर्दलीय दूसरे नंबर पर वहां पे हैं और मुन्नू लगभग छह सौ वोटों से आगे चल रहे हैं।
वार्ड क्रमांक दो में भाजपा प्रत्याशी लगभग दो सौ पचास वोटों से आगे चल रहे हैं।
वार्ड क्रमांक 29 की बात करें, भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी ज्योति राजेश नामदेव 388 वोटों से विजयी हुई हैं। वार्ड क्रमांक 29 29 29 वार्ड क्रमांक 29 ज्योति राजेश नामदेव 388 वोटों से विजयी हुई हैं।
उन्नीस, उनतीस उनतीस, ठीक है। महापौर पद के उम्मीदवार रह हो सकते थे वेंकटेश पांडे, उनको लेकर बड़ी अपडेट है। निर्णायक बढ़त उन्होंने बना ली है अपने वार्ड में, जीत के करीब हैं वेंकटेश पांडे,
और एक बड़ी अपडेट, पूर्व मंत्री राजेंद्र शुक्ला का विधायक, रीवा विधायक का वार्ड वार्ड क्रमांक 23 में कांग्रेस प्रत्याशी रफीकुम शहनाज अंसारी पूर्व पार्षद अकरम की पत्नी विजयी हो गई हो गई हैं।
विजयी हुई है। बड़ी खबर है, ये वार्ड जहां से तमाम रीवा की सियासत चली है, अमहिया का वार्ड है और अमहिया के वार्ड में पहले भी कांग्रेस का पार्षद रहा है, पूर्व मंत्री का निवास स्थान है और यहां पर पार्षद प्रत्याशी रफीकुम शहनाज अंसारी पूर्व पार्षद अकरम अंसारी की पत्नी है, इनकी विजय हुई है। बड़ी अपडेट इस वक्त की, जहां से तमाम चीजें संचालित हुआ करती थी वहां पर एक बार फिर से कांग्रेस ने अपना परचम लहराया है। और इस बीच एक बड़ी खबर, निर्णायक बढ़त की ओर रीवा नगर निगम कांग्रेस महापौर प्रत्याशी अजय मिश्रा बाबा 12,000 से ज्यादा की लीड, जो खबर मिल रही है हमें 12,000 से ज्यादा की लीड निर्णायक बढ़त कहलाएगी ये, क्योंकि अब तक के जो आंकड़े निकलकर सामने आ रहे हैं ये बड़ी बात होगी। लंबे समय से बीजेपी के कब्जे में रहा है रीवा का नगर निगम, पूर्व मंत्री राजेंद्र शुक्ल।
वार्ड क्रमांक छह की बात करें तो धानेन्द्र सिंह बघेल कांग्रेस के प्रत्याशी दो सौ नवासी वोटों से विजयी हुए हैं। कांग्रेस की वार्ड क्रमांक छह में विजय हुई है, दो सौ नवासी वोटों से विजय हुए हैं। वहीं वार्ड क्रमांक 25 की बात करें तो जरीना बेगम कांग्रेस प्रत्याशी रही हैं, उनकी विजय हुई है। जरीना बेगम ने 450 वोटों से विजयी हुई हैं। इस
बत्तीस वार्ड से बीजेपी प्रत्याशी सरस्वती नंदलाल ताम्रकार 120 वोटों से विजयी हो गए हैं। यानी कि पार्षदों की जो स्थिति है उसमें बराबर चल रही है चीजें, कांटे की टक्कर है, कुछ जगह निर्दलीय अपने होल्ड्स बना रहे हैं।
कांटे की टक्कर मानी, टक्कर मान।
लेकिन बड़ा सवाल विवेक, आम आदमी पार्टी का क्या हुआ? बड़े बड़े दावे थे, यह बताया जा रहा था अरविंद केजरीवाल के मॉडल को रीवा स्वीकार करेगा, इस लड़ाई में दिख नहीं रहे हैं,
सिगरौली का जब परिणाम आया तो एक लंबी बढ़त के यहाँ दावा किया जा रहा था। तमाम पदाधिकारी कह रहे थे कि यहाँ पे आम आदमी पार्टी की एक अच्छा वो
लेकिन वो हो नहीं पाया। दरअसल यहां पर जो परिस्थितियां थी, आज भी कल कल ही हमारी पूर्व मंत्री कमलेश्वर पटेल से जब हम लोगों ने बात की, प्रेस एक प्रेस ब्रीफ जैसा ही था, आज चूंकि वो रीवा में है, तो उन्होंने कहा था कि इतना आसान नहीं होगा यहां इस तरह से वोटों का ध्रुवीकरण। दूसरा, वहां पर जो परिस्थितियां थी, ऐसा लग रहा था कि एक जाति विशेष के वोट बैंक में सेधमारी करने की कोशिश है। आज परिणाम सामने है, रीवा की जनता ने जो फैसला लिया है, जो फैसला ले रही है, एक निर्णायक बढ़त की ओर कांग्रेस महापौर प्रत्याशी अजय मिश्रा बाबा बढ़ रहे हैं। वार्डों में जरूर लोगों ने अपनी अपनी जो सरल है, जो सहज है, जिससे वो सीधे जुड़ सकते हैं, उनका चुनाव कर रहे थे।
बिल्कुल।
लेकिन नगर की सरकार लगभग बदलने के संकेत मिल चुके हैं। बड़ी खबर, दस हजार से ज्यादा वोटों की लीड मिल रही है अजय मिश्रा बाबा को।
वार्ड क्रमांक 33, वार्ड क्रमांक 33 नजमा बेगम ने 119 वोटों से विजय हासिल की है। वार्ड क्रमांक 33, वार्ड क्रमांक 25 से जरीना बेगम ने कांग्रेस प्रत्याशी 450 वोटों से विजयी हुई हैं। वार्ड क्रमांक 6 में दो सौ नवासी वोटों से धानेन्द्र सिंह बघेल कांग्रेस के प्रत्याशी विजय हुए। कांग्रेस की एक बड़ी बढ़त देखने को मिल रही है लगभग वार्डों में, क्योंकि जिस तरह महापौर प्रत्याशी अजय मिश्रा बाबा एक लंबी लीड लेकर चल रहे हैं, तो वार्डों में भी इसका आ,
वार्ड क्रमांक 34 का अपडेट आपको दे दें, कांग्रेस प्रत्याशी सोफिया खान 180 वोट से विजयी हो गई हैं।
हम्म।
विक्ट्री साइन करते हुए फोटो उनका सोशल मीडिया में आ चुका है। निर्णायक बढ़त की ओर कांग्रेस, और ये जो जिस तरीके से और जिस मॉडल के साथ ये चुनाव लड़ा गया, तमाम दावे थे, तमाम सियासी पंडितों के दावे थे, लेकिन ऑर्गेनाइज वे में ये इलेक्शन लड़ा गया और ऐसा लग रहा था कि शहर की आवाम शायद परिवर्तन का मन बना चुकी थी। अब तक के रुझान के हिसाब से अंतिम फैसला, अंतिम आंकड़े आने बाकी हैं, लेकिन एक निर्णायक बढ़त।
वार्ड क्रमांक 10 की बात करें तो वार्ड क्रमांक 10 में भारतीय जनता पार्टी ने एक बड़ी बढ़त बना ली है। वीरेंद्र सिंह यहां से भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी हैं, एक लंबी बढ़त बढ़ानी है। आपको बताएं वार्ड क्रमांक 30 महत्वपूर्ण वार्ड, निर्दलीय प्रत्याशी गुल मोहम्मद की पत्नी विजयी हुई है। निर्दलीय प्रत्याशियों का भी वार्ड तमाम नगर पालिका में एक लंबी जीत देखी जा रही है। तमाम वार्डों में कांग्रेस भाजपा के बराबर ही निर्दलीय प्रत्याशी विजयी हो रहे हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं वो बागी प्रत्याशी जिन्हें पार्टी से टिकट न मिलने से बगावत करके चुनाव लड़ा और विजयी हो रहे हैं।
बड़ी खबर इस वक्त की, वार्ड क्रमांक 24 भाजपा के कद्दावर नेता वेंकटेश पांडे चुनाव जीत गए हैं। 809 वोटों से यह चुनाव जीता है। महापौर पद के लिए कोशिश कर रहे थे, प्रत्याशी पार्टी ने नहीं बनाया, उसके बाद एक वार्ड की जिम्मेदारी दी गई, वार्ड क्रमांक 24 की। 809 वोट से वेंकटेश पांडे चुनाव जीत गए हैं। इस वक्त की बड़ी खबर, बीजेपी में एक बड़ा चेहरा प्रभारी महापौर रहे, ऐसा लग रहा था कि टिकट पार्टी दे सकती है, लेकिन अंतिम समय में प्रबोध व्यास को टिकट दिया गया और आज जो परिणाम आ रहे हैं वो आपके सामने है।
बड़ी जीत।
वार्ड क्रमांक ग्यारह में जीत हो गई है कांग्रेस की।
हाँ, कांग्रेस 550 वोटों से रश्मि विनोद शर्मा ने विजयी हासिल की है। कांग्रेस की एक बड़ी विजय मानी जा सकती है। तमाम वार्ड में तमाम प्रत्याशी थे, क्योंकि जिस दिन मतदान था वहां पे विवादित स्थिति हुई, ये फर्जी वोट के आरोप भी लगे थे, लेकिन इसके बाद कांग्रेस प्रत्याशी रश्मि विनोद शर्मा ने एक बड़ी विजय हासिल की है। वार्ड क्रमांक एक, आपको बताएं कि शिवराज रावत निर्दलीय प्रत्याशी 350 वोटों से विजयी हुए हैं। वार्ड क्रमांक एक शिवराज रावत निर्दलीय प्रत्याशी 350 वोटों से विजयी हुए हैं। और क्योंकि जिस तरह निर्दलीय प्रत्याशियों का भी आंकड़ा भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस के बराबर ही है।
बड़ी अपडेट वार्ड क्रमांक 6 से है। कांग्रेस प्रत्याशी धनेंद्र सिंह दो सौ नवासी वोटों से विजयी हुए हैं।
अपने निकटतम प्रतिद्वंदी बीजेपी के प्रभात दीक्षित गुड्डू को चुनाव हराया है।
वार्ड क्रमांक 21 से सतीश सोनी चुनाव हार गए हैं, पूर्व नगर निगम के अध्यक्ष रहे हैं, चुनाव हार गए हैं। वहीं वार्ड क्रमांक 35 से भाजपा के प्रत्याशी अख्तर अली उर्फ मुन्ना खान को जीत मिली है। इसके अलावा आपको बताएं कि एक बड़ी जीत की ओर भाजपा कांग्रेस प्रत्याशी अजय मिश्रा बाबा बढ़ रहे हैं। जिस तरह के राउंड बाई राउंड नतीजे आ रहे हैं, रुझान आ रहे हैं, एक लंबी हम ये कहा जा सकता है कि कांग्रेस पार्टी अब एक निर्णायक जीत की ओर आगे बढ़ रही है।
निर्णायक जीत की ओर आगे बढ़ रही है, क्योंकि जिस तरह से ये परिस्थितियां थी, जिस तरह से ये आंकड़े निकलकर शुरुआती रुझान बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। एक बड़ी खबर इस वक्त की, वार्ड क्रमांक 14 जो कांग्रेस के इंटरनल सर्वे में भी आगे था, वार्ड क्रमांक 14 वहां से रविशंकर की जीत हुई है। वार्ड क्रमांक 14 से यह जीत हुई है, बड़ी जीत है, क्योंकि यहां पर शहर का एकदम मुख्य इलाका नेहरू नगर का इलाका लगता है। 488 मतों से रविशंकर ने बीजेपी प्रत्याशी को चुनाव हरा दिया है, बड़ी खबर। और ये जो राउंड है सिर्फ अंतिम राउंड बचा हुआ है, 11000 से ऊपर की बढ़त है।
ये क...
क्या माना जाए, शहर ने, शहर, इस शहर की आवाम ने शहर की सरकार बदल दी।
बिल्कुल बिल्कुल कहा जा सकता है, क्योंकि ये चौथा राउंड है, पांच राउंड टोटल होने हैं, जिसमें चार राउंड के मतगणना हो चुकी है और भारतीय जनता पार्टी कांग्रेस प्रत्याशी अजय मिश्रा बाबा से पीछे चल रही है। आपको बताएं, वार्ड क्रमांक 10 से अपडेट आ रहा है, बीरेन्द्र सिंह 110 मतों से आगे चल रहे हैं। वार्ड क्रमांक 10
एक बड़ी फाइट थी वार्ड क्रमांक 10 में, कांग्रेस से यहां पर तारा त्रिपाठी थी, लेकिन ऐसा कहा जा रहा था कि टिकट पहले जो यहां पे प्रत्याशी, जो आम आदमी पार्टी के प्रत्याशी थे वो चाह रहे थे, लेकिन जब टिकट नहीं मिला तो आम आदमी पार्टी में चले गए। तमाम समीकरणों की बात हो रही थी, लेकिन तमाम समीकरण किस दिशा में गए, लास्ट में बीजेपी के पक्ष में तमाम चीजें हुई और आज देखिए ये परिणाम सीधे सीधे जनता का जनादेश लोगों के सामने है।
बड़ी खबर, वार्ड क्रमांक 27 कांग्रेस प्रत्याशी मनीष नामदेव ने 400 वोटों वोटों से विजय हासिल की है।
बड़ी खबर है इस बार वार्ड क्रमांक 27 में एक बड़ी लड़ाई की बात की जा रही थी। शंकर साहनी बीजेपी से प्रत्याशी थे, तमाम चीजें निकल के आ रही थी कि कुछ परिवर्तन हो सकता है, लेकिन मनीष जो अपनी जिनकी कार्यशैली रही है एक अलग, उनकी मां पहले पार्षद थी, वहां पर यह जीत हासिल की है।
इसके अलावा अगर Madhya Pradesh की बात करें तो मुरैना में कांग्रेस पार्टी एक बड़ी बढ़त बना ली है। छह नगर निगमों में दो सीटें ऐसी हैं जहां पे कांग्रेस ने बड़ी बढ़त बना ली है, एक रीवा और दूसरी मुरैना। मुरैना में शारद, शारदा सोलंकी कांग्रेस से जो प्रत्याशी हैं दस हजार वोट उन्होंने पाई है। इसके अलावा मीना जाटव जो बीजेपी से प्रत्याशी हैं, उन्होंने 7131 वोट, यानी सीधे तौर पर 3000 से ज्यादा वोटों की लीड बनी हुई है।
कुल मिलाकर जो अब तक का आंकड़ा और रुझान, जो चीजें निकल के सामने आ रही हैं वो साफ हो रही हैं, अंतिम दौर पे चीजें पहुंच रही हैं, आखिरी पड़ाव, काउंटिंग भी अब लगभग थोड़े समय बाद पूरी हो जाएगी।
बिल्कुल।
कांग्रेस एक निर्णायक बढ़त की ओर, ये क्या अंदेशा है? शहर सरकार बदल दी रीवा की आवाम ने, और जिस तरह से ऑर्गेनाइज वे में इन्होंने चुनाव लड़ा, हालांकि बीजेपी का संगठन तमाम चीजें थी, लेकिन फिर भी इस बार लगभग 20 सालों के बाद, 25 सालों के बाद नगर निगम में कांग्रेस की सरकार बनने जा रही है। ग्वालियर में भी हमने देखा, जबलपुर में भी एक बहुत लंबा समय, छिंदवाड़ा में भी तमाम परिस्थितियां, लेकिन अब रीवा में यह परिवर्तन, रीवा मुरैना दो जगह कांग्रेस अभी भी लीड कर रही है।
बड़ी खबर वार्ड क्रमांक चार, वार्ड क्रमांक चार में कांग्रेस प्रत्याशी अमित कोल ने एक निर्णायक बढ़त बना ली है। अमित कोल आगे चल रहे हैं वार्ड क्रमांक चार में।
ये जीत ही है एक तरह से अमित कोल की, क्योंकि जो निर्णायक बढ़त है उनकी, उसके बाद अब ये जीत की ओर बढ़ जाएंगे।
आपको बताएं कि इंजीनियरिंग कॉलेज में राज तिलक के पहले ही अजय मिश्रा बाबा के जीत के नारे लगना शुरू हो गए हैं।
बड़ी खबर, 11,000 से ऊपर की है निर्णायक बढ़त, कांग्रेस जीत की ओर एक निर्णायक बढ़त बना चुकी है। शहर सरकार बदलने का जो फैसला रीवा की जनता ने दे दिया है, स्पष्ट संकेत इस बार जिस ऑर्गेनाइज तरीके से चुनाव लड़े, विधानसभा चुनाव में हार के बाद ऐसा लग रहा था कि यह चुनाव बहुत कुछ निर्धारित करेगा। गांव से, पंचायत चुनाव से जो हवा निकली, जो लहर चली, वो शहर की ओर बढ़ी। और शहर में क्या स्थिति हुई? शहर में अजय मिश्रा बाबा तीन बार के पार्षद, उन्हें जब मैदान में उतारा गया तो परिस्थितियां बहुत अलग थीं। लग रहा था किस तरह से सब कुछ संभव होगा, लेकिन कांग्रेस ने एकजुटता का संदेश दिया और यह देखा गया कि जिस तरह से संगठन के बीच तालमेल, तमाम वरिष्ठ नेताओं के साथ वो सुलह का मसला, सब कुछ स्थापित करते हुए और एक ऐसे फेस के साथ चुनाव मैदान में थी जो सबके लिए जाना पहचाना था। नगर निगम में अपनी अलग आक्रामक कार्यशैली के लिए जाने जाने वाले अजय मिश्रा बाबा को मैदान में उतारा था।
वार्ड क्रमांक चौदह से रवि शंकर तिवारी की चार सौ अठासी वोट से विजय हुई है।
जी
वार्ड क्रमांक इकतीस से रमा, रमा दुबे कांग्रेस प्रत्याशी बासठ वोटों से विजय हुई हैं। माने सीधे तौर पर कांग्रेस वार्डों में भी एक बड़ी बढ़त बना ली है। आपको बताएं कि जिस तरह से आंकड़े आना शुरू में शुरू हुए तो भारतीय जनता पार्टी के पॉजिटिव था, लेकिन धीरे धीरे जिस तरह परिवर्तन हुआ वार्डों में कांग्रेस पार्टी ने एक बड़ी बढ़त बनाई है और लगभग
विवेक, लेकिन इस सब के बीच एक महत्वपूर्ण चीज यह है कि पहले राउंड से लेकर अब तक कांग्रेस की निर्णायक बढ़त रही है।
हाँ।
अभी तक बीजेपी रीवा नगर निगम में लीड नहीं कर पाई, लेकिन इससे इतर तमाम नगर परिषदों में बीजेपी अपना अध्यक्ष बनाने जा रही है, अप्रत्यक्ष प्रणाली से जो चुनाव है।
बनाने जा रही है।
लेकिन यहां पर जो डायरेक्ट इलेक्शन है, जहां पर सीधे तौर पे दावे थे। प्रदेश अध्यक्ष विष्णुदत्त शर्मा ने कहा था 16 की 16 नगर निगम जीतेंगे।
आपको बड़ी खबर बता दें, नगरीय निकाय चुनाव में के जो परिणाम हैं वो जिनमें रीवा जिले के 12 नगर परिषद में 11 नगर परिषदों में भाजपा प्रत्याशी आगे चल रहे हैं।
बिल्कुल, लेकिन शहर की महत्वपूर्ण सीट जहां से पूर्व मंत्री आते हैं, विधानसभा क्षेत्र है, वहां से कांग्रेस की वापसी हो रही है। लगभग 25 सालों बाद कांग्रेस की वापसी हो रही है।
वार्ड क्रमांक 23 जहां से पूर्व मंत्री का जहां निवास है और, और महत्वपूर्ण वार्ड कहा जा सकता है क्योंकि बड़े नेता वहां पे रीवा के पाए जो वहां के निवास माना जाता है, वो वहां से कांग्रेस प्रत्याशी भारी मतों से आगे या विजयी की ओर बढ़ रहे हैं। आपको बताएं कि नगर परिषदों की अगर बात करें तो भारतीय जनता पार्टी एक बड़ी जीत की ओर जरूर बढ़ रही है। रीवा में 12 नगर परिषदों में 11 नगर परिषद में भाजपा प्रत्याशी आगे हैं, यानी जीत की ओर पूरी तरह नगर परिषदों में। लेकिन महत्वपूर्ण रीवा नगर पालिका कांग्रेस के कब्जे में जाती हुई दिख रही है।
बड़ी खबर, कांग्रेस के राज्यसभा सांसद राजमणि पटेल के बेटे सज्जन पटेल, सज्जन सिंह पटेल वार्ड नंबर 16 से चुनाव हारने की कगार पर हैं, लगभग हार चुके हैं। बड़ी खबर है, राज्यसभा सांसद हैं राजमणि पटेल, उनके बेटे कांग्रेस से पहले पार्षद रह चुके हैं, कई बार के पार्षद रहे, इस बार वार्ड नंबर 16 से चुनाव लड़ रहे थे, हार की कगार पर हैं। महापौर के चुनाव में सीधी जीत कांग्रेस की, लेकिन वार्डों में स्थिति उतनी अच्छी नहीं है। वार्डों में जिस तरह से परिवर्तन की बयार थी, तो क्या सिर्फ नगर निगम महापौर पद के लिए परिवर्तन था? हालांकि यह देखा गया कैंपेन के दौरान लगातार महापौर प्रत्याशी बार बार यह कह रहे थे कि वार्डों में भी हमें उतना ही मजबूत रहना है, कांग्रेस को जिताना है, तमाम तरह की बातें थी।
बिल्कुल बड़ी खबर आ रही है, वार्ड क्रमांक 5 एक महत्वपूर्ण वार्ड रीवा का, जिसमें सबकी नजर बन, बनी हुई थी। भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी अरुण तिवारी मुन्नू 410 वोटों के आगे चल रहे हैं।
ये निर्णायक बढ़त है, ऑलमोस्ट ये निर्णायक बढ़त है। वार्ड क्रमांक पांच से जो अरुण तिवारी मुन्नू है वो जीत की ओर बढ़ चुके हैं, क्योंकि ये निर्णायक बढ़त है और ये जीत की ओर अब सीधे तौर पे बढ़ रहे हैं और ये जीत ही जाएंगे, अब ऐसा लग रहा है।
हाँ, वार्ड क्रमांक, बड़ी खबर, वार्ड क्रमांक 3 से सपना वर्मा भाजपा प्रत्याशी विजयी हुई हैं। वार्ड क्रमांक 30 से भाजपा के सपना वर्मा विजय हुई हैं। वार्ड क्रमांक 5 का हमने बताया, भारतीय जनता पार्टी के अरुण तिवारी मुन्नू एक निर्णायक जीत की ओर आगे बढ़ते हुए एक महत्वपूर्ण वार्ड था, क्योंकि यहाँ पे निर्दलीय का एक बहुत बड़ा तबका जो भाजपा से बागी होकर चुनाव लड़ रहे थे वो आगे चल रहे थे, लेकिन फिलहाल अरुण तिवारी मुन्नू आगे चल रहे हैं। ये जीत एक निर्णायक जीत, क्योंकि अब ये अंतिम समय, अंतिम राउंड की काउंटिंग हो रही है और अब जीत यानी जीतनी।
इस बीच एक बड़ी अपडेट मैं आपको देना चाहूंगा विवेक, सीधी नगर पालिका भाजपा का गढ़, सीधी विधायक भाजपा, जिलाध्यक्ष सीधी जिले से प्रदेश के महामंत्री सरदेंदु तिवारी, सब कुछ वहीं, सांसद सीधी, 24 वार्डों में 20 वार्डों में कांग्रेस की जीत हुई है, निर्णायक बढ़त जीत हो गई है।
हाँ हाँ हम्म
भाजपा तीन वार्डों में सिमट के रह गई है और अन्य के खाते में एक सीट गई है, यानी कि सीधी, चुरहट और रामपुर नैकिन तीनों जगह कांग्रेस का परचम लहरा गया है। अजय सिंह राहुल के नेतृत्व में यह चुनाव, तमाम कोऑर्डिनेशन जो पहले गैप्स थे, कमलेश्वर पटेल, अजय सिंह राहुल और जिला अध्यक्ष जब बदला ज्ञान सिंह, उसके बाद एक आक्रामक शैली में कांग्रेस चुनाव लड़ने गई और सीधी में तीनों नगर परिषदों में, नगर पंचायतों में जीत हुई है कांग्रेस की।
अजय सिंह राहुल ने एक वहां पे एक बड़ा चुनावी कैंपेन भी किया, तमाम वो जमे ही रहे,
वार्ड वार्ड घूमे अजय सिंह राहुल। जनरली ये देखा गया था कि इतने बड़े छोटे स्केल के चुनाव में जनरली बड़े नेता नहीं वो करते, लेकिन वो मझौली नगर परिषद, मझौली का मसला हो या फिर चुरहट का हो, रामपुर नैकिन का हो, तमाम जगह पहुंचते रहे। इसका मतलब साफ था कि उनको किसी भी परिस्थिति में ये चुनाव जितवाना था कांग्रेस को।
बड़ी खबर, वार्ड क्रमांक सात से बीजेपी के प्रत्याशी दो सौ उनतालीस वोट से जीत हासिल की है। वार्ड क्रमांक सात से भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी दो सौ उनतालीस वोट से विजयी हुए हैं। जिसके अलावा वार्ड क्रमांक तीन से भाजपा की प्रत्याशी सपना वर्मा विजयी हुई हैं। सीधे तौर पे भाजपा का भी आंकड़ा बढ़ता हुआ सब हुआ, जिस तरह की लड़ाई वार्डों में दिख रही है, कांटे की टक्कर कांग्रेस और भाजपा के बीच देखने को मिल रही है। तमाम वार्डों की बात करें अगर तो कांग्रेस भाजपा के अलावा निर्दलीय प्रत्याशी भी जिस तरह देखे जा रहे हैं, तमाम आगे चल रहे हैं। आम आदमी पार्टी को लेकर जिस तरह का था कि वार्डों में भी एक बड़े मार्जिन के साथ ये कहा जा रहा था कि सीटें, लेकिन वो कहीं दिख नहीं रहा है।
देखिए, सबसे बड़ी बात यह होती है कि आपका कैंडिडेचर कैसा है। दूसरी बात यह होती है, जैसे रानी अग्रवाल का बार बार वो लोग पूरे Madhya Pradesh में जिक्र कर रहे थे, विधानसभा चुनाव लड़ चुकी थी, तमाम रूप से सक्षम, जमीन पे अच्छी पकड़, और उसका परिणाम यह हुआ कि रानी अग्रवाल चुनाव जीतकर आई। यहां पर क्या हुआ? यहां पर परिस्थितियां यह हुई कि अंतिम समय में कैंडिडेट मिला, कैंडिडेट मिला, उसे लेकर जमीन पे उतरना था, तमाम चीजें थी। अरविंद केजरीवाल रीवा होकर निकल गए। जिलाध्यक्ष की उनके पोस्ट पढ़ लीजिए, जिलाध्यक्ष उनके पोस्ट कर रहे थे, कास्टिज्म, बहुत सारी, बहुत सारे फैक्टर थे और परिणाम आपको दिख रहे हैं। साइलेंट वोटर, साइलेंट वोटर, ये जो मसला बार बार चर्चा में आता है, इसको समझने की जरूरत है। सब कुछ खुले तौर पे समझ में आ रहा था, आंकड़े जो बता रहे थे, लेकिन एक वो था कि हितग्राही से लेके तमाम चीजें, बीजेपी का एक कोर वोट बैंक, लेकिन ये परिणाम ये बताते हैं कि संगठित होकर कोई भी विपक्ष और जमीन के नेता को टिकट देने के बाद जब इस तरह की तैनाती की जाती है तो परिणाम कुछ और आते हैं, और ये परिणाम स्पष्ट रूप से दिख रहे हैं। ग्यारह हजार, बारह हजार की लीड, ये क्या दर्शाता है? लेकिन इसको पहले से भी कैलकुलेट करिए, विधानसभा चुनाव में भी मात्र छह, साढ़े छह, सात हजार की लीड शहर से थी, ग्रामीण क्षेत्र से वो लीड बढ़कर आती थी और वो अठारह उन्नीस हजार पहुंचता था। इस बार टिकट डिस्ट्रीब्यूशन में शायद कांग्रेस पार्टी ने बहुत अच्छा किया, पहले टिकट डिक्लेयर कर दिया, प्रत्याशी के पास ज्यादा समय था, प्रत्याशी मैदान में थे, पार्षदों की टिकट को लेकर कुछ कुछ असमंजस की स्थिति थी, उसके भी परिणाम दिख रहे हैं कि कई जगह से हार रहे हैं, कुछ भी है। लेकिन पार्षद का चयन जनता अपनी सुविधा के हिसाब से करती है, यह भी बताया। जिनके काम से खुश थे उनको फिर से मौका दे दिया, जो वार्ड बदल के गए लगा कि ये अपने वार्ड में पहले काम करके आए हैं उनको फिर से मौका दे दिया, जिनको लगा कि नहीं इनको नहीं आगे बढ़ाना चाहिए उनको रोक दिया। तमाम परिस्थितियां हैं। अभी दो तीन वार्ड का डेटा जो आपको इंतजार है पंद्रह का और तमाम चीजों का।
अमित जी, एक, एक सवाल ये मैं करना चाहूंगा, क्योंकि इस बार क्या कांग्रेस जो दिखी रीवा नगर निगम के चुनाव में कुछ अलग कांग्रेस देखने को मिली, जो अक्सर गुटबाजी के फेर में फंसी रहती थी कांग्रेस, इस बार कांग्रेस कुछ अलग दिखी जो संगठित होकर देखने को मिली।
देखिए, राजनीतिक महत्वाकांक्षाओं का खेल था, सब कुछ पता था कांग्रेस को कि अब इस बार अगर लुटा तो ये गिरता हुआ किला किस तरह से उठाएंगे। इस बार क्या था कि प्रत्याशी चुनाव लड़ रहे थे और एक टीम चुनाव का प्रबंधन कर रही थी, चुनाव में उतनी व्यस्तताएं इस तरह से नहीं देना चाह रहे थे। इस फेर में कांग्रेस को फायदा हुआ, प्रत्याशी अपना काम कर रहे थे, वार्डों में भ्रमण, तमाम डोर टू डोर, और कहीं ना कहीं वो नगर निगम की तीन तीन पंचवर्षीय, तीन तीन बार के पार्षद ये काम आया, शहर के लिए एक जाना पहचाना नाम। कांग्रेस ने काउंटर में यही कहा कि कौन है प्रबोध व्यास, कौन सा चुनाव लड़ा है, नगर निगम में क्या वर्किंग है। फिर उसके बाद उनको यह बताने की कोशिश बार बार कि यहां के हैं वहां के हैं, बहुत सारी चीजें हुई। इस फेर में डोर टू डोर कैंपेन, लोगों से जुड़ना, एकजुटता कांग्रेस को आज यहां पर लेकर आई है और कांग्रेस को यह बखूबी पता होगा।
अगर मध्य प्रदेश की बात करें, Madhya Pradesh की बात करें, पूरे Madhya Pradesh में अगर बात करें तो छह नगर निगमों में आज चल रही है पूरी, जिस तरह का पूरा कैंपेन चला, छह नगर निगम में पूरी गिनती शुरू हुई। जिसके बाद अगर आपको बताएं कि बीजेपी बीजेपी केवल दो सीटों पर आगे चल रही है। इसके अलावा कांग्रेस की बात करें तो कांग्रेस दो सीटों में आगे चल रही है और एक महत्वपूर्ण सीट जिसे हम कह सकते हैं कटनी महत्वपूर्ण सीट, वहां पर निर्दलीय प्रत्याशी प्रीति सूरी आगे चल रही हैं। यानी भारतीय जनता पार्टी के लिए ये एक दुखद खबर कही जा सकती है, क्योंकि कांग्रेस जिस तरह से दो सीट पिछले ग्यारह नगर निगमों की जब गिनती हुई तो भारतीय जनता पार्टी ने सात सीटें जीती थी।
एक बड़ी खबर है, वार्ड क्रमांक 12 रीवा से ज्योति सिंह भाजपा प्रत्याशी थी, पांच सौ तिरपन वोटों से जीत हुई है। पांच सौ तिरपन वोटों से ज्योति सिंह की जीत हुई है, भाजपा प्रत्याशी थी। लगभग बड़ी खबर यह भी है, इंजीनियरिंग कॉलेज में राज तिलक के नारे लगने शुरू हो गए हैं, यानी कि जीत की ओर बढ़ रहे हैं, निर्णायक बढ़त बनाए हुए हैं महापौर प्रत्याशी कांग्रेस अजय मिश्रा बाबा जीत की निर्णायक बढ़त बनाए हुए हैं। अब देखना है कि किस तरह से कितने वोटों से ये जीत होती है। राज्यसभा सांसद राजमणि पटेल के पुत्र संजय सज्जन पटेल चुनाव हार गए।
चुनाव हार गए हैं। आपको बताएं, कांग्रेस के राज्यसभा सांसद राजमणि पटेल के पुत्र सज्जन पटेल वार्ड क्रमांक 16 से चुनाव हार गए हैं। इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है। रीवा से राजमणि पटेल एक कांग्रेस का एक बड़ा चेहरा, उनके पुत्र सज्जन पटेल पहले भी पार्षद रहे हैं, चुनाव वार्ड क्रमांक 16 से हार गए हैं। बड़ी खबर कही जा सकती है इस समय की।
ये जिस तरह से ये परिणाम आ रहे हैं, दोनों चीजें समझिए। मैंने कल भी कहा था कि ये परिणाम ग्वालियर जैसे परिणाम हो सकते हैं, ग्वालियर में जिस तरह से पर, जबलपुर जैसे परिणाम हो सकते हैं, लेकिन सतना का आप परिणाम देखिए।
जबलपुर।
सतना में पार्टी से ही बगावत करके प्रत्याशी गए दूसरे दल में, लेकिन आप पार्षदों की संख्या देखिए, नेक टू नेक है, 19-20 19-20 ये आंकड़ा है।
उन्नीस बीस उन्नीस
जहां बड़ी विक्ट्री हुई तो कुल मिला के कहीं ना कहीं जनता दोनों एंड से चीजें देख रही है। एक तरफ सीधे तौर पे है कि आ, हमें आ, शहर सरकार बदलना है, जहां पे बदल रहे हैं, जहां काम से नहीं संतुष्ट हैं इसलिए सरकार बदल रहे हैं, कैंडिडेचर पर भी सवाल खड़े हो रहे हैं, लेकिन जहां पर वो संतुष्ट हैं वहां पे सरकार वहां नहीं बदल रही है, लेकिन वार्डों में परिवर्तन दिख रहा है, वार्डों में जो परिवर्तन हो रहा है वो हो रहा है।
बदल और
दूसरा, जहां जहां पे ये नुकसान देखने की बात हो रही है, नुकसान की, जैसे सिंगरौली, वहां का राजनीतिक समीकरण अलग था, कांग्रेस क्यों कमजोर हुई वहां पे? कमजोर इसलिए हुई कि वो निर्दलीय लड़े थे, पार्टी में आए, शामिल कराया, उसके बाद टिकट दे दिया। सतना में क्या हुआ, आप सिटिंग एमएलए को टिकट दे रहे हो। उज्जैन में क्या हुआ, उज्जैन ठीक है बहुत क्लोज फाइट में थे, लेकिन इंदौर में क्या हुआ, दूसरे की अपॉर्चुनिटीज जहां पे ये लगने लगी कि अब यहां पे तो कोई संभावना नहीं है, मेयर ये एमएलए ये तमाम चीजें थी, तो जहां पे विशुद्ध रूप से निगम में कार्य करने वाले लोगों को दिया गया वहां पे आंकड़े बहुत अलग निकलकर सामने आने लगे।
और जिस तरह की अब वेंकटेश पांडे जीत जीत की जीत हुई, 809 वोट से जीते हैं, वार्ड क्रमांक 24 महत्वपूर्ण वार्ड कहा जा सकता है। वेंकटेश पांडे की विजय हुई है। <clears throat> महापौर के प्रत्याशी के संभावना थी, कहा जा रहा था कि महापौर में भारतीय जनता पार्टी उम्मीदवार के तौर बना सकती है, लेकिन अंत में प्रबोध व्यास को प्रत्याशी बनाया गया। एक जाना पहचाना चेहरा और एक महत्वपूर्ण चेहरा वार्ड क्रमांक चौबीस से भाजपा प्रत्याशी वेंकटेश पांडे की 809 वोटों से विजय हुई है। जिस तरह के पूरे आंकड़े आ रहे हैं तो वार्ड क्रमांक तिरालीस से निर्दलीय प्रत्याशी उनतालीस वोट से जीत हुई है। बड़ी खबर, वार्ड क्रमांक तिरालीस रीवा का बहुत महत्वपूर्ण वार्ड, वार्ड क्रमांक तिरालीस से उनतालीस वोटों से निर्दलीय प्रत्याशी की विजय हुई है।
वार्ड क्रमांक सात से बीजेपी प्रत्याशी दो सौ उनतालीस वोट से चुनाव जीत गए हैं। रीवा नगर निगम का वार्ड क्रमांक सात।
महत्वपूर्ण वार्ड कहा जा सकता है और कांग्रेस प्रत्याशी की लगातार लगातार जीत बढ़ती हुई कांग्रेस प्रत्याशी अजय मिश्रा बाबा।
इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, आखिरी राउंड शुरू हो चुका है। रीवा नगर निगम का निर्णायक बढ़त की ओर महापौर प्रत्याशी कांग्रेस के अजय मिश्रा बाबा निर्णायक बढ़त की ओर बढ़ चुके हैं। आखिरी राउंड शुरू हो चुका है। तमाम आरोप प्रत्यारोप के दौर बीजेपी के अंदर शुरू हो गए हैं। खबर यह भी है कि तमाम भीतरघातियों के बीच फोन करने की होड़ मच गई है। अब कौन ये भीतरघाती है, ये संगठन जवाब देगा, लेकिन निर्णायक बढ़त की ओर आखिरी राउंड की मतगणना बाकी है। 25 साल बाद रीवा नगर निगम में कांग्रेस का कब्जा।
बिल्कुल 25 साल बाद एक बड़ी जीत कांग्रेस की बढ़ती हुई, जिस तरह से अनुमान शुरू से रुझान लगाए जा रहे हैं, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी जिस तरह उसका संगठन चुनाव लड़ता है, हमेशा एक अग्रसर होकर पूरा पूरी पार्टी लड़ रही थी चुनाव, ये कहा जा सकता था। क्योंकि आला कमान की भी बात करें तो ये मान रहे थे जिस तरह विधानसभा के यहाँ पे परिणाम आए कि आठ की आठों सीट भारतीय जनता पार्टी की झोली में गई थी, तो ये भारतीय जनता पार्टी की एक बड़ी हार कही जा सकती,
2023 के पहले ये परिवर्तन बहुत सारे संकेत दे रहे हैं,
क्योंकि जिस तरह अनुमान लग रहे थे कि 2018 के परिणाम के बाद इस नगर निगम में जिस तरह के आंकड़े कांग्रेस के पक्ष में आए हैं, तो क्या भारतीय जनता पार्टी के लिए ये एक कठिन समय कहा जा सकता है?
ये कठिन समय इसलिए भी कहा जा सकता है, गांवों से जो जिला पंचायत के परिणाम चाहे रीवा के ही हों, तमाम कांग्रेस माइंडसेट के जो लोग चुनाव जीते, उसके बाद निगम का जो ये परिणाम आ रहा है, अगर ये अंतिम परिणाम है तो मतलब साफ है कि अब रीवा में भी ये परिवर्तन साफ तौर पे देखने को मिल रहा है।
वार्ड क्रमांक सात, वार्ड क्रमांक सात रीवा नगर निगम का वार्ड क्रमांक सात शिवदत्त पांडे भाजपा के दो सौ उनतालीस वोट से विजयी हुए हैं। वार्ड क्रमांक सात से शिवदत्त पांडे ने दो सौ उनतालीस वोट से विजय हासिल की है। वहीं वार्ड क्रमांक तिरालीस से निर्दलीय प्रत्याशी ने उनतीस उनतालीस वोटों से जीत हासिल की है। तमाम वार्डों के अब परिणाम विजय की ओर बढ़ते हुए हैं। परिणाम अब रुझान परिणामों की ओर पूरी तरह आ चुके हैं।
कुल मिलाकर सबका लगभग परिणाम आ चुका है, कुछ जगह से परिणाम आने बाकी हैं, उसको लेकर हम आपके बीच फिर से होंगे और अंतिम परिणाम के साथ हम आपके बीच होंगे, क्योंकि रीवा और मुरैना में कांग्रेस प्रत्याशी, रीवा में तो निर्णायक बढ़त की ओर है, लेकिन मुरैना में एक अच्छी लीड, तीन से साढ़े तीन हजार की लीड वहां पर कांग्रेस को मिल गई है। तो क्या रीवा और मुरैना कांग्रेस की झोली में जाता हुआ दिख रहा है?
और कटनी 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 निर्दलीय सीट प्रीति सूरी काफी वोटों से आगे चल रही है, एक निर्णायक जीत की ओर आगे बढ़ती हुई।
विष्णुदत्त शर्मा का संसदीय क्षेत्र कटनी में आता है, पूर्व मंत्री संजय पाठक वहां से आते हैं, इसलिए बहुत महत्वपूर्ण हो जाएगा कि कौन किस डायमेंशन में निकल रहा है और इसका आगे क्या होगा। 2023 के पहले यह सत्ता का सेमीफाइनल है, इस चीज को बीजेपी मान रही थी, लेकिन शायद यहाँ के परिणामों को देखकर उनका यह कहना था कि हम तो हर दिन चुनाव लड़ते हैं, लेकिन अब थोड़ी देर बाद हम आपके बीच होंगे अंतिम आंकड़ों के साथ कि किसकी विजय हुई और शहर सरकार बदलने का मिजाज लगभग रीवा ने दे दिया। अंतिम राउंड की काउंटिंग चल रही है।
फिलहाल कांग्रेस के प्रत्याशी अजय मिश्रा बाबा अपनी निर्णायक जीत की ओर आगे बढ़ चुके हैं और लगभग अब जीत तय मानी जा रही है। बहुत बहुत धन्यवाद।